18 जनवरी को Chandigarh के मेयर के चुनाव होने हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के अध्यक्ष एच एस लकी जी। लकी जी, गठबंधन को लेकर क्या फैसला हुआ है?
गठबंधन को लेकर यही फैसला हुआ है कि जो कांग्रेस और आपका गठबंधन यहाँ पर हो गया है म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के मेयर के चुनाव के लिए, आपके कैंडिडेट जो है वो मेयर का चुनाव लड़ेंगे और कांग्रेस उसमें सपोर्ट करेगी। और जो सीनियर डिप्टी मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव है उसके अंदर आम आदमी पार्टी के जो काउंसलर्स हैं वो कांग्रेस के जो कैंडिडेट्स हैं उनको सपोर्ट करेंगे। ये हमारा लोकल लेवल पे हुआ है और जो इंडिया अलायंस है वो तो पहले ही नेशनल लेवल पे हुआ हुआ है, पर यहाँ से एक मैसेज बहुत बड़ा जो कांग्रेस और आपका अलायंस हमारा मेयर इलेक्शन में हुआ है उसमें एक बड़ा मैसेज पूरे देश के अंदर जाएगा जब भारतीय जनता पार्टी को एक डिसाइसिव डिफीट दी जाएगी Chandigarh के अंदर से। और मैं इसके लिए सभी हमारे काउंसलर्स जो आम आदमी पार्टी के और कांग्रेस के हैं उनका धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने बड़ा दिल दिखाते हुए सभी ने आपस के अंदर अंडरस्टैंडिंग के शहर की बेहतरी के लिए, शहर की रैंकिंग को दोबारा सुधारने के लिए एक अच्छी शुरुआत जो है Chandigarh से इस पूरे देश के अंदर हो रही है।
सर, काउंसलर्स कहाँ हैं इस वक्त?
काउंसलर्स हमारे साथ हैं, आप देख लीजिए काउंसलर्स ही हैं। गुरप्रीत गाबी जी काउंसलर्स हैं, ये काउंसलर हैं, बंटी जी काउंसलर हैं, नेहा जी काउंसलर हैं, ये काउंसलर्स ही हैं। अब जितनों की जरूरत थी उतने आ गए यहाँ पे।
ठीक है सर, आप बताइए, गठबंधन फॉर्मली अनाउंस हो चुका?
देखो जी, लोकल लेवल के ऊपर गठबंधन हुआ है, जो ऊपर का लेवल है वो जब हमारे पास मैसेज आएगा हम बता देंगे, पर हमारा लोकल लेवल के ऊपर हुआ था वो हमने मेयर के लिए कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करी है Chandigarh के अंदर, और ऐसे ही सीनियर डिप्टी मेयर और डिप्टी मेयर के लिए हमने उनको यूज किया।
ऐसा, ऐसी खबरें आ रही थी कि एमएलए को, जो आपके काउंसलर्स हैं उनको बाहर भेज दिया गया, हॉर्स ट्रेडिंग का कुछ खतरा है?
देखो, ऐसे है कि खबरें जो आती हैं वो तो आप ही बता सकते हैं खबरें कहां से आई हैं। ऐसा कुछ नहीं है, हमारे काउंसलर्स हमारे साथ आए हैं, कोई ऐसी बात नहीं। Thank you.
चलो जी, चलो जी, आओ प्लीज।
Chandigarh में फॉर्मली अब कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का अलायंस हो चुका है, इसकी घोषणा स्थानीय नेताओं ने कर दी है, लेकिन पार्टी आलाकमान की तरफ से, दोनों पार्टियों की तरफ से उसकी घोषणा होना बाकी है। लेकिन अब यह तय है कि Chandigarh म्युनिसिपल कॉरपोरेशन पर इंडिया अलायंस का कब्जा होगा, आम आदमी पार्टी का मेयर होगा और मेयर, डिप्टी मेयर और सीनियर डिप्टी मेयर कांग्रेस के होंगे, ये लगभग तय है। कैमरा पर्सन अमन गुप्ता के साथ मंजीत सहगल, Chandigarh, आज तक।